नमस्कार साथियों, मैं राकेश प्रजापत आज आप सभी नर्सेज और पैरामेडिकल्स के लिए एक अर्जेंट वीडियो लेके आ गया हूं। जी हां दोस्तों, ये most important information in service nurses और पैरामेडिकल कैंडिडेट्स के लिए रहने वाली है। राजस्थान गवर्नमेंट में जो भी नर्सिंग ऑफिसर और पैरामेडिकल कैंडिडेट्स काम कर रहे हैं उन सबको Rajhealth Portal पर अपनी जो Detail है वो अपडेट करनी है। दोस्तों ये आप सबको यहाँ पे पता चल गया होगा, अगर नहीं पता है तो ये न्यूज़ है वो आपके लिए यहाँ पे रहने वाली है। अब इस Rajhealth Portal पर आप अपनी जो Detail है वो कैसे अपडेट करेंगे, इसमें फर्स्ट टाइम आपको login कैसे करना है ये मैं आपको बताने वाला हूँ। उसके बाद में क्या-क्या चीज़ें आपके लिए यहाँ पे रहने वाली है, किन-किन चीज़ों को आपको स्कैन करके रखना है और क्या-क्या चीज़ें मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगी, वो सारी Detail यहाँ पे मिलने वाली है दोस्तों। तो वीडियो को लाइक करना है और वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देख लेना है, तभी सारी चीज़ें आपके समझ में आएगी। ये बहुत ही यहाँ पे है वो चीज़ है वो बहुत ही अच्छी है और बहुत ही सरल है, इसको आप अपने मोबाइल से आसानी से कर सकते हैं। मैं अपने मोबाइल से आपको पूरी Detail है वो चेक करके यहाँ पे बता देता हूँ दोस्तों। तो सबसे पहले आपको अपने गूगल में या कोई भी ब्राउज़र है उसमें जाना है। गूगल में या कोई भी ब्राउज़र में जाने के बाद में आपको यहाँ पे टाइप करना है Raj health gov dot nic dot in, ये आपको यहाँ पे टाइप करना है। ये टाइप करके आपको सर्च कर लेना है। जैसे ही आप सर्च करोगे आपके सामने देखो Raj health dot Rajasthan dot gov dot in ये साइट है वो आ जाएगी। Raj health login government of Rajasthan का ये पोर्टल है, इसको पे क्लिक करके आपको आगे बढ़ जाना है। जैसे ही आगे बढ़ोगे राज हेल्थ का ये होम पेज आपको यहाँ पे दिख जाएगा। इस तरह का होम पेज आपको दिखाई दे जाएगा। इस पेज को आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करते ही आपके सामने आ जाएगा please enter the login detail. Login detail आपको डालनी है। इसमें आपका यूज़र नेम पूछा जाएगा। यूज़र नेम आपकी जो एम्प्लॉय आईडी है वो आपकी यूज़र नेम होने वाली है। सोलह डिजिट की जो यूज़र आईडी है आपकी एम्प्लॉय आईडी है वो यूज़र नेम आपका यहाँ पे होने वाला है। पासवर्ड है, अगर आप फर्स्ट टाइम login कर रहे हैं तो आपका यहाँ पे पासवर्ड है वो रहने वाला है राज, जिसमें आर है वो कैपिटल रहेगा, उसके बाद में कोई भी स्पेस नहीं देना है, राज हेल्थ, उसके बाद में आपके सामने यहाँ पे डॉलर का है वो निशान वन टू थ्री, ये फर्स्ट टाइम पासवर्ड रहेगा। ये पासवर्ड आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद में जो सिक्योरिटी कोड है वो डालना है और login कर देना है। जैसे ही आप login करोगे आपके सामने ये चीज़ आ जाएगी, प्लीज़ सेट योर पासवर्ड। यहाँ पे आपको फर्स्ट टाइम पासवर्ड डालने के बाद में सबसे पहले आपको जो पासवर्ड है वो चेंज करने पड़ेंगे, आपको पासवर्ड सेट करना पड़ेगा। पासवर्ड में क्या-क्या करना है, एक आपका कैपिटल लेटर होना चाहिए, उसके बाद में आपके स्मॉल लेटर हो सकते हैं, और एक आपका यहाँ पे अंक होना चाहिए, नंबर होना चाहिए और एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। ये चीज़ें यहाँ पे होनी चाहिए। फिर ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करते ही आपसे कहेंगे कि भाई नए पासवर्ड डालो, जो मैंने बताया ना अभी कि जो एक कैपिटल लेटर में करना है, उसके बाद में आप जैसा चाहे वैसा बना सकते हो। मिनिमम आपका आठ अंकों का है वो यहाँ पे पासवर्ड है वो होना चाहिए। आपको यहाँ पे पासवर्ड एंटर करना है, कन्फर्म में वही पासवर्ड वापस एंटर कर देना है। उसके बाद में सिक्योरिटी कोड डाल देना है और अपडेट कर देना है। जैसे ही आप नए पासवर्ड डाल के अपडेट पे क्लिक करोगे आपके सामने आ जाएगा पासवर्ड हैज़ बीन चेंज्ड। आपके जो नए पासवर्ड है वो अब आपके पासवर्ड हो गए हैं और पासवर्ड है वो चेंज हो गए हैं। ओके पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करते ही आ जाएगा यहाँ पे you have successfully logged out, click to login again. अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है और फिर से लॉगिन कर लेना है। फिर से आपको अपनी जो एम्प्लॉय आईडी है वो डालनी है। पासवर्ड जो आपने अभी अपनी इच्छा से डाले हैं वो पासवर्ड आपके जो नए पासवर्ड बने हैं वो आपको यहाँ पे डालना है। सिक्योरिटी कोड है यहाँ पे दिए गए हैं। फिर लॉगिन पे क्लिक कर देना है और आप इस आपकी प्रोफाइल पे यहाँ पे पहुँच जाओगे। राज हेल्थ का ये पोर्टल है। इस तरह से आपको यहाँ पे होम, प्रोफाइल, अनटाइटल्स और लॉग आउट है वो दिखाई दे जाएगा। यहाँ पे अपने को प्रोफाइल में जाना है और पूरी जो डिटेल है वो यहाँ पे अपडेट करनी है। अब क्या-क्या डिटेल अपडेट करनी है वो मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ। तो आपको यहाँ पे प्रोफाइल पे है वो क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे प्रोफाइल पे क्लिक करोगे तो आपके सामने है वो काफ़ी चीज़ें हैं वो आ जाएगी दोस्तों। तो यहाँ पे देखो, जैसे ही आपने प्रोफाइल पे क्लिक किया, ये प्रोफाइल पे आपने क्लिक किया, व्यू का ऑप्शन आ रहा है, एडिट का ऑप्शन आ रहा है। तो आपको यहाँ पे एडिट के ऑप्शन पे फिर से क्लिक कर देना है। एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपसे यहाँ पे सारी चीज़ें हैं वो यहाँ पे मांगी जाएगी कि क्या-क्या चीज़ें आप करना चाहते हो दोस्तों। अब मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि आपको क्या यहाँ पे करना है। जैसे ही आप यहाँ पे प्रोफाइल पे क्लिक करोगे, यहाँ पे एडिट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे सबसे पहले आ जाएगी पर्सनल डिटेल। इसमें आपको सारी चीज़ें एडिट करनी है। अब यहाँ पे डीडीओ की तरफ से पहले से ही डिटेल है वो अपडेट की हुई है, आपको सिर्फ अपनी डिटेल है वो चेक करना है। अगर कोई डिटेल गलत है तो उसको सही करना है और कुछ चीज़ें हैं वो नहीं जोड़नी है। वो क्या-क्या जोड़नी है वो मैं बता देता हूँ दोस्तों। पर्सनल डिटेल करनी है, क्वालिफिकेशन है वो आपको ऐड करनी है, सर्विस डिटेल भी चेक करनी है, पे एंड बैंक डिटेल है वो भी चेक करके अपडेट करनी है, फैमिली डिटेल चेक करके अपडेट करनी है और नॉमिनी की तो मस्ट है यहाँ पे आपको बनाना पड़ेगा दोस्तों। सबसे पहले पर्सनल डिटेल में एम्प्लॉय टाइप है, इसमें नर्सिंग ऑफिसर वालों का नर्सिंग आ जाएगा और पैरामेडिकल कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे पैरामेडिकल आ जाएगा। एम्प्लॉय आईडी आपकी डाली हुई है, डेजिग्नेशन नर्सिंग ऑफिसर डाला हुआ है, डीडीओ का नाम आपका डाला हुआ आएगा, आप इसमें कुछ भी चेंज नहीं कर सकते हैं। आपका नाम भी यहाँ पे दिखाई दे जाएगा और हिंदी में नाम है वो आपको डालना है, हिंदी के ब्राउजर से हिंदी में नाम आपको यहाँ पे डाल देना है दोस्तों। ये चीज़ें आपको देख लेनी है। उसके बाद में आपकी जो सर्विस है उसके बारे में आपको डालना है। यहाँ पे जो पर्सनल Detail में मोटा मोटी क्या चेंज करना है वो मैंने बता दिया है। इसके अलावा आपको यहाँ पे जो जन आधार नंबर है वो यहाँ पे अपडेट करने पड़ेंगे, इसमें लिखे हुए नहीं आएंगे। जन आधार नंबर आपको लिखना है। आधार नंबर है वो आपको लिखे हुए नहीं आएंगे, वो आपको अपडेट करना है। इसके अलावा जो RGHS card के नंबर है वो लिखे हुए नहीं आएंगे, वो आपको अपडेट करना है। फ़ोटो देखो आपकी यहाँ पे है नहीं, फ़ोटो आपको यहाँ पे अपलोड करनी है। 40 KB से छोटी फ़ोटो होनी चाहिए आपकी, 40 KB से छोटी JPG format में होनी चाहिए, पहले से स्कैन करके रख लेना है। SI के जो नंबर है वो लिखे हुए आएंगे, आपको चेक कर लेना है। GPF के जो नंबर है वो आपके लिखे हुए आएंगे, चेक कर लेना है। इसके अलावा आपके जो प्राण नंबर है वो लिखे हुए आएंगे, वो आपको यहाँ पे चेक कर लेना है। पैन नंबर है वो लिखे आएंगे, पैन कार्ड के नंबर वो भी आपको चेक कर लेना है। लिखे हुए चीज़ें आएंगे वो आपको यहाँ पे चेक कर लेना है। यहाँ पे मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपको सारी चेक कर लेनी है, कुछ भी गलत है आपको चेंज कर देनी है दोस्तों। इमरजेंसी नंबर है वो आपसे यहाँ पे पूछे जाएंगे, तो आपके एक तो खुद के मोबाइल नंबर है, उसके अलावा आपको इमरजेंसी में कहाँ पे कांटेक्ट किया जाएगा, अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है। ये सारी चीज़ें यहाँ पे आ गई है दोस्तों। उसके बाद में अपडेट कर देना है। अपडेट के बाद में नेक्स्ट जो टेब है वो खुल जाएगा क्वालिफिकेशन का। तो क्वालिफिकेशन में आपको यहाँ पे एड क्वालिफिकेशन पे चले जाना है। एड क्वालिफिकेशन पे जाते आपके सामने यहाँ पे पूछा जाएगा क्वालिफिकेशन टाइप। तो सबसे पहले आप यहाँ पे टेंथ कर सकते हैं, उसके बाद में आपको ट्वेल्थ करनी है, उसके बाद में आपको थर्ड ईयर की जो मार्कशीट है वो करनी है और पासिंग ईयर लिख लेना है। सर्टिफिकेट के नंबर है वो लिख देने हैं, तो यहाँ पे सर्टिफिकेट के नंबर है वो आपके रोल नंबर है वो यहाँ पे आ जाएंगे दोस्तों। ये चीज़ें आपको कर देनी है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे अपलोड सर्टिफिकेट डिग्री। अब ये जो फ़ोटो आप जो 10वीं 12वीं मार्कशीट और जीएनएम की मार्कशीट की फ़ोटो अपलोड करेंगे वो आपकी 100 KB से कम की होनी चाहिए और JPG format में होना चाहिए। ये चीज़ें आपको ध्यान रख लेनी है। उसके बाद में ऐड करना है, अपडेट कर देना है। उसके बाद में सर्विस Detail है वो आ जाएगी, आपकी ज्वाइनिंग कब हुई थी, DDO पे ज्वाइनिंग कब हुई थी, रेगुलर सर्विस में वो लिख देनी है। प्रेजेंट डेजिग्नेशन आपका डेट ऑफ प्रेजेंट डेजिग्नेशन वो क्या है, कब की है, वो कर देनी है, तो वो भी यहाँ पे यहीं की होने वाली है। उसके बाद में डेट ऑफ प्रेजेंट इस प्लेस पे जहाँ पे आप काम कर रहे हैं, कब से काम कर रहे हैं वो लिख देना है। रिटायरमेंट की डेट भरी हो जाएगी। सर्विस कैडर सब ऑर्डिनेट भी होने वाला है और सर्विस स्टेटस रेगुलर ही आपका होने वाला है। उसके बाद में आपको अपडेट कर देना है। उसके बाद में पे एंड बैंक Detail आने वाली है आपकी। पे कमीशन है वो 11 आ जाएगा। यहाँ पे आपको पे लेवल है वो L eleven आपका, सॉरी पे कमीशन है वो आपका सेवन्थ आने वाला है, सेवन्थ पे कमीशन आने वाला है। और पे लेवल है वो आपका एल ग्यारह है वो यहाँ पे आने वाला है दोस्तों। बेसिक पे आपकी यहाँ पे जो भी है वो आ जाएगी। आप अपनी जो करंट सैलरी स्लिप है उसको डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं। ग्रेड पे है वो बयालीस सौ आने वाला है, एन पी एन पे रहेगा। अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे चेक कर लेना है दोस्तों, अकाउंट नंबर है वो आपको यहाँ पे चेक कर लेना है। और आपकी जो I F S C code है वो चेक कर लेना है। अगर आपकी ब्रांच चेंज हुई है तो वो चेक कर लेनी है, अपडेट करनी है तो आप अपडेट भी कर सकते हैं। उसके बाद में आगे बढ़ जाना है। जैसे ही आप अपडेट पे आगे जाओगे तो उसके बाद में आपके जो फैमिली Detail है वो आ जाएगी। फैमिली Detail में आपको किसी को यहाँ पे ऐड करना है, किसी को डिलीट करना है, वो सारा आ जाएगा दोस्तों। उसके बाद में नॉमिनी की Detail है वो आ जाएगी। तो आप कितने नॉमिनी बनाना चाहते हैं उस पर क्लिक कर देना है और सेव कर देना है। एक बनाना है, दो बनाना, तीन बनाना, जितने चाहो आप बना सकते हो। नॉमिनी वो ही कैंडिडेट बन सकता है जो आपकी फैमिली Detail में ऐड है, इसके अलावा नॉमिनी नहीं बनेगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रख लेना है दोस्तों। ये सारी चीज़ें आपको अपडेट करके छोड़ देनी है। और उसके बाद में जो आपका डी डी ओ है वो इस रिक्वेस्ट को आपको अप्रूव कर देगा। उसके बाद में आप कुछ भी इसमें ऐड नहीं कर पाओगे। तो जल्द से जल्द सारी चीज़ें हैं वो आपको यहाँ पे अपडेट कर देनी है दोस्तों। इस तरह से सारी चीज़ें Rajhealth Portal के रहने वाली है। आपको अगर कोई भी दिक्कत आती है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर आप कमेंट करें, मैं वहाँ पे पर्सनल रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। जल्दी आ जाता हूँ नेक्स्ट लेकर, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। Thank you friends.